तो दोस्तों मैं देख के आया हूँ chakki movie starring Rahul Bhat और Priya Baput. अब वैसे तो मैंने कल ही आपको बता दिया था कि मेरी टांग में फ्रैक्चर हो रखा है, जिस वजह से यार मैं कोई भी रिव्यू नहीं कर पा रहा हूँ। फिर सोचा कि मूवी देखने, समझने और रिव्यू करने के लिए आंख, दिमाग और मुझे मुंह की ज़रूरत है, तो टांग का तो कोई काम ही नहीं है, तो चलो देखी जाएगी, चलते हैं मूवी देखने। और जैसी मेरी इस मूवी से उम्मीद थी, हाँ ये उस उम्मीदों में खड़ी उतरती है। rahul bhat को इससे पहले आप सेक्शन 375 में देख चुके हैं, वहां पर उन्होंने बहुत बेहतरीन काम किया और ऐसा ही काम इस मूवी में भी किया है। अब बेसिकली स्टोरी के बारे में बताऊं तो ये स्टोरी सेट की गई है भोपाल में, जी हाँ, एक आम आदमी जिसकी एक आम सी chakki मिल है, जिसका बिल, बिजली का बिल एक लाख साठ हजार आ जाता है और वो चकरा जाता है। इस बढ़े हुए बिल के कारण उसको काफी ज्यादा परेशान रहना पड़ता है, गर्लफ्रेंड से भी लड़ाई करनी पड़ती है और एंड में उसको अपनी chakki बंद करनी पड़ती है। यानी chakki तो उसकी अपनी बंद हो जाती है, लेकिन सिस्टम की chakki में वो फंस जाता है। अब क्या होगा, क्या वो अपनी chakki दोबारा से शुरू कर पाएगा? क्या अपने लव पार्टनर को वो खो देगा? क्या इस गवर्नमेंट सिस्टम के कारण वो बर्बाद हो जाएगा, या ये आम इंसान कुछ खास करके इस प्रॉब्लम से बाहर निकल जाएगा? अब यही सब देखना है इस मूवी में। सबसे पहले तो यार ये जो मूवी है ना, वो मूवी इतना फील होती है। अभी थोड़े दिनों पहले मैं हिंदुत्व देख के आया था, जो मूवी कम और एक टीवी सीरियल जैसी ज्यादा फील दे रहा था। rahul bhat का काम बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, उनको देख के लगता है कि हाँ ये एक आम इंसान है जो बहुत ज्यादा पीड़ित है। और मुझे कई सीन्स में ऐसा लगा कि यार ये स्टोरी तो मेरी है, ये तो मैं ही खड़ा हूँ। और मुझे ऐसा लगता है कि इंडिया में ना सिस्टम के साथ कहीं ना कहीं आपको सिस्टम से रिलेटेड प्रॉब्लम्स तो फेस करनी ही पड़ी होंगी, तो कहीं ना कहीं आपको ऐसा लगेगा कि यार ये स्टोरी तो मेरी अपनी ही है। एक टाइम तो ऐसा भी आया था मूवी में कि उसके फेस को देख के, यानी rahul bhat के सैड फेस को देख के मुझे ऐसा लग रहा था कि अगले सीन में ये पक्का सुसाइड कर लेगा। लेकिन ठहर जाइए, फिल्म इतनी भी प्रिडिक्टेबल नहीं है कि आप सोचें और वो हो जाए, यहाँ पे कुछ और ही होने वाला है। अगर आप ट्रेलर देख के जा रहे हैं तो ऑब्वियसली बात है कि आपको पता है कि मूवी में क्या क्या होने वाला है और स्टोरी काफी ज्यादा प्रिडिक्टेबल हो जाती है। लेकिन क्लाइमैक्स में इतना बड़ा चेंज किया गया है कि आप सोच भी नहीं सकते। मूवी का क्लाइमैक्स यूनिक तो है, साथ ही साथ आपको कहीं ना कहीं एक सेटिस्फैक्ट्री वाली फील भी देगा। बात करें Priya Baput की, जितना भी उनको काम दिया गया उन्होंने हंड्रेड परसेंट नेचुरल एक्टिंग के साथ निकाला है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि सारी जो स्टोरी है वो rahul bhat के ऊपर ही है, तो यहाँ पे उनके लिए करने के लिए ज्यादा कुछ था नहीं। बात करें बाकी एक्टर्स की, तो उन्होंने भी काफी ज्यादा रियलिस्टिक एक्टिंग करी है जैसी मूवी की डिमांड थी। इवन जब कोर्ट रूम ड्रामा शुरू होता है वो भी इतना ज़्यादा नेचुरल रखा गया है कि जैसा असलियत में होता है, बॉलीवुड की मूवीज़ की तरह नहीं कि जो वकील है वो जज के ऊपर चिल्ला रहा है। अगर रियलिटी में अगर वकील जज के ऊपर चिल्लाए ना तो उसके पिछवाड़े पे दो लात मार के ना जज उसको अंदर कर देगा। मूवी में लगभग सब कुछ अच्छा है, लेकिन फिर भी बात करूं एक नेगेटिव पॉइंट की जो मुझे काफ़ी खड़क रहा था, वो ये था कि इसके सॉन्ग इतने ज़्यादा मतलब अपीलिंग नहीं थे। जिस तरीके की मूवी बनाई गई है उस हिसाब से सॉन्ग इसमें नेचुरल और काफ़ी अच्छे होने चाहिए थे। इवन मैं तो सोच रहा था कि थिएटर में कोई फॉरवर्ड का बटन मिल जाए और मैं सॉन्ग को स्किप कर दूं किसी तरीके से। देखो भाई, अगर आप ये कहते हो कि हाँ भाई हमें कंटेंट चाहिए, स्टार कास्ट से हमें कोई मैटर नहीं करता, स्टोरी में दम होना चाहिए, तो ये मूवी उस तरीके की है। बाकी देखिए आपकी मर्जी है, किसी नेपो किड की आपको बेकार स्टोरी वाली मूवी देखनी है तो देख सकते हो। बात करूँ स्टार्स की, तो मैं इस मूवी को पांच में से साढ़े तीन स्टार देना चाहूंगा। अगर मेरा रिव्यू आपको अच्छा लगा हो या फिर बुरा लगा हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, क्योंकि आपके रिव्यू के थ्रू, यानी रिव्यू के रिव्यू के थ्रू मैं डिसाइड कर सकता हूँ कि आगे जाके मुझे रिव्यूज किस तरीके से करने हैं। और देखिए कुछ पॉइंट अगर छूट गए हो तो मुझे डेफिनेटली बताइएगा, उनको भी आने वाले टाइम पे हम कवर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतने, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।